गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए छात्रों, आज हम इस वीडियो में कुषाण काल की जो कला है, स्थापत्य कला है, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। और कुषाण काल के बारे में हम आपको पहले जैसे कि कुषाण वंश की जानकारी के स्रोत हैं, कुषाण कालीन जो संस्कृति समाज है, इन सब के बारे में पढ़ चुके हैं। तो आप प्लेलिस्ट में जाके कुषाण काल के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप लोगों ने YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। हम YouTube channel India old age पे जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दिखाते हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। अतः आप अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करें ताकि उनको भी एग्ज़ाम की तैयारी में सहायता मिले और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोस प्राप्त हों। और यदि कोई भी हमारे वीडियोस में आपको कमी लगे तो हमें आप बता सकते हैं ताकि हम उस कमी को पूरी करें और आप लोगों का सहयोग कर सकें। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं कुषाण काल में कला एवं स्थापत्य कला। बौद्ध कला का विकास कुषाण राजाओं के संरक्षण में भी होता रहा। ठीक है, और बुद्ध धर्म से संबंधित हम पढ़ चुके हैं। प्रसिद्ध कुषाण शासक कनिष्क एक महान निर्माता था। उसके शासनकाल में अनेक स्तूपों तथा विहारों का निर्माण हुआ। और स्तूपों के बारे में, विहारों के बारे में हम काफ़ी अच्छे से पहले वाले वीडियोस में पढ़ चुके हैं। जैसे आपका सांची का स्तूप है, अमरावती का स्तूप है, नागार्जुन कोंडा का स्तूप है, धामेक स्तूप है। ठीक है, अपनी राजधानी पुरुषपुर अर्थात पेशावर में 400 फीट ऊंचा विशाल स्तूप उसने बनवाया था, जिसकी वेदिका 150 फीट ऊंची थी। फाहियान तथा ह्वेनसांग दोनों ने इसका विवरण दिया है। फाहियान के अनुसार उसने जितने भी स्तूप देखे थे उनमें यह सर्वाधिक प्रभावशाली था। ह्वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि यह स्तूप पांच भूमियों में बना था तथा भगवान बुद्ध की दो विशाल मूर्तियां यहाँ पर थी। दक्षिण तथा दक्षिण पश्चिम में दो और मूर्तियां बनी थी। इसके निकट ही एक विशाल संघाराम अर्थात विहार बना था, जो कनिष्क चैत्य कहा जाता था और संपूर्ण बौद्ध जगत में प्रसिद्ध था। इसका निर्माण यवन वास्तुकार अगिलस द्वारा किया गया था। यह अनेक शिखर, भूमि, स्तंभ आदि से अलंकृत था। ह्वेनसांग के भारत आने के पहले ही यह स्तूप जलकर नष्ट हो गया था। पेशावर स्थित शाहजी की ढेरी के उत्खनन में कनिष्क चैत्य के अवशेष प्राप्त होते हैं।
तक्षशिला का सबसे महत्वपूर्ण धर्मराजिका स्तूप था। मूलतः इसका निर्माण अशोक के समय में हुआ, किंतु कनिष्क के समय में उसका आकार वर्धन हुआ। ऊंचे चबूतरे पर निर्मित यह स्तूप गोलाकार है। चार दिशाओं में चार सीढ़ियां हैं। इनका निर्माण पाषाण से किया गया है। चौकी से स्तूप के ऊपरी भाग तक इसे विविध अलंकरणों से सजाया गया है। इसके अलावा बल्क तथा खोतान तक अनेक स्तूप निर्मित करवाए गए थे। मनिक्याल क्षेत्र में कई स्तूप बने थे। मनिक्याल रावलपिंडी से कुछ दूरी पर स्थित है। यहाँ से प्राप्त एक लेख से पता चलता है कि कनिष्क के अठारहवें वर्ष दंडनायक लल द्वारा इन स्तूपों को बनवाया गया था। मनिक्याल स्तूप का चबूतरा गोल है, जिस पर अर्धगोलाकार गुंबद 127 फीट व्यास तथा 400 फीट के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। स्तूप की खुदाई में एक धातु मंजूषा मिली है, जिसमें कई सिक्के तथा मोतियां एक स्वर्ण पात्र में रखे गए थे। गंधार स्तूप ऊंचे होते थे। उनके चौकोर अधिष्ठान का कई भूमियों में निर्माण होता था, जिन पर चढ़ने के लिए एक या अधिक सीढ़ियां बनाई जाती थी। वेदिका तथा तोरण का प्रयोग बंद हो गया था। स्तूप पर ही विविध शिल्प उत्कीर्ण किए गए थे। ये जातक कथाओं की अपेक्षा बहुत चरित्र से अधिक संबंधित थे। संपूर्ण स्तूप एक बुर्ज जैसा दिखाई देता था। इन स्तूपों पर गंधार शैली विशेषकर प्लास्टर प्रतिमा स्पष्टतः दिखाई देती है। स्तूपों के अलावा कनिष्क के समय में कनिष्कपुर, जो वर्तमान में कश्मीर में है और जिसका नाम कांशोपुर है, तथा सिरकप तक्षशिला नामक स्थान पर नए नगरों का निर्माण करवाया गया। कनिष्क के शासनकाल में कला के क्षेत्र में दो स्वतंत्र शैलियों का विकास हुआ है, गंधार शैली और मथुरा शैली। ठीक है, इन दोनों शैलियों के बारे में हम आप, आपको आगे के वीडियो में पढ़ाएंगे। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी ऐसे ही हम आपको परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण विषय विषय इतिहास से संबंधित जो भी जानकारी है वो प्रदान करते रहेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age से।